हेलो ब्रदर एंड सिस्टर, मैं तान्या स्वागत करती हूँ आपका LECTURER SANDESH_YADAV के इस चैनल में। और आज हम आपको बताने वाले, देखें इसके पहले वाले वीडियो में प्रश्नावली चार दशमलव एक का एक से चार तक हम आपको बता चुके थे और आज बताने वाले पांचवा से। देखिए पांचवा सवाल क्या दिया हुआ है, निम्नलिखित सारणिकों का मान ज्ञात कीजिए। ठीक है, क्या ज्ञात करने के लिए कह रहा है, सारणिक का मान ज्ञात करने के लिए कह रहा है। तो चलिए देखिए निम्नलिखित यानी सारणिक का मान हम ज्ञात करते हैं। तो चलिए देखिए पांचवा सवाल का पहला सवाल क्या दिया हुआ है, दिया है सारणिक में तीन माइनस एक माइनस दो जीरो जीरो माइनस एक तीन माइनस पाँच और जीरो। ठीक है, सारणिक में ऐसे मान दिया है। तो हल करने के लिए सबसे पहले यहाँ पे तो पहले सारणिक ए दर्शा लेते हैं। ठीक है, ए बराबर सारणिक ए बराबर यानी जो मान दिया है उसको पहले लिख लेते हैं, तीन जीरो तीन माइनस एक जीरो माइनस पाँच माइनस दो माइनस एक और जीरो। ठीक है, तो क्या करना है सबसे पहले, कुछ नहीं, बस आर वन के अनुदिश प्रसरण करना है। ठीक है, क्या कर, चलिए आर वन के अनुदिश प्रसरण करते हैं। तो लिखते हैं आर वन के अनुदिश प्रसरण करने पर, आर वन के अनुदिश प्रसरण करने पर, देखिए आर वन के अनुदिश प्रसरण होगा तो क्या होगा, तीन हो जाएगा। पहला पंक्ति पहला स्तंभ खत्म, यानी पहला पंक्ति पहला स्तंभ खत्म, जीरो का जीरो में गुणा होगा जीरो, फिर माइनस पहले से रहता है और माइनस पाँच का माइनस एक में गुणा होगा तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और पाँच का एक में गुणा होगा तो पाँच एक ने पाँच। ठीक है, अब देखिए माइनस पहले से होता है और माइनस एक है, माइनस एक दर्शा लेते हैं। फिर कोष्टक में पहला पंक्ति दूसरा स्तंभ खत्म, यानी पहला पंक्ति दूसरा स्तंभ खत्म, जीरो में जीरो का गुणा होगा जीरो, फिर माइनस मा, तीन का माइनस एक में गुणा होगा यानी माइनस तीन। ठीक है, माइनस तीन होगा, इसको बड़ा कोष्टक कर लेते हैं। ठीक है, थोड़ा सा बड़ा कर देंगे तो समझ में आएगा। और फिर प्लस होता है पहले से और फिर क्या दिया है माइनस दो, यानी माइनस दो लिख लेते हैं। पहला पंक्ति तीसरा स्तंभ खत्म, पहला पंक्ति तीसरा स्तंभ खत्म, माइनस पाँच का जीरो में गुणा होगा तो जीरो हो जाएगा और तीन का जीरो में गुणा होगा जीरो। अब देखिए क्या होगा, तीन होगा, फिर देखिए जीरो माइनस पाँच, फिर माइनस माइनस प्लस एक, फिर कोष्टक में ज़ीरो और माइनस माइनस यानी माइनस है और माइनस में गुणा होगा यानी माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तीन हो जाएगा। फिर प्लस माइनस है माइनस हो जाएगा, दो हो जाएगा, फिर ज़ीरो माइनस ज़ीरो। अब देखिए तीन फिर गुणे ज़ीरो में से माइनस पाँच जाएगा, ज़ीरो मतलब ज़ीरो में से पाँच घटेगा तो क्या होगा, यानी माइनस पाँच होगा, क्योंकि पाँच अधिक है और पाँच के पहले माइनस है तो माइनस पाँच होगा, प्लस एक गुणे तीन में ज़ीरो जोड़ेंगे यानी तीन होगा, मान में कोई अंतर नहीं होगा, माइनस दो गुणे ज़ीरो में से ज़ीरो जाएगा यानी ज़ीरो, तीन का पाँच में गुणा करेंगे पाँच तिहाई पंद्रह और माइनस है माइनस लगा देंगे, तीन का एक में गुणा करेंगे यानी प्लस है प्लस लगाएँगे, तीन का एक में गुणा करेंगे तीन एक तीन, माइनस दो का ज़ीरो में गुणा करेंगे ज़ीरो। अब देखिए माइनस है ये प्लस है, माइनस पंद्रह और माइनस ज़ीरो, माइनस पंद्रह ही होगा, जोड़ेंगे कोई अंतर होगा नहीं, चलिए लिख देते हैं फिर भी, प्लस तीन है। अब देखिए प्लस माइनस रहता है तो क्या होता है, प्लस माइनस जब होता है तो घटता है, ठीक है, प्लस माइनस होता है तो घटता है, तो यानी पंद्रह में से तीन जाएगा तो क्या होगा, बारह होगा, और चिन्ह उसी का लगेगा जो अधिक रहेगा, यानी पंद्रह अधिक है तो पंद्रह का चिन्ह पंद्रह के आगे क्या है, माइनस है तो माइनस लगेगा, ठीक है, माइनस लग गया। देखिए आपका आंसर हो गया यही, क्या हो गया आंसर यही है, ठीक है। अब देखिए हम आपको दूसरा बता देते हैं, दूसरा क्या दिया हुआ है, दूसरा सवाल दिया हुआ है तीन माइनस चार पाँच एक एक माइनस दो दो तीन एक। अब देखिए इसको भी वैसे ही पहले दर्शा लेते हैं सारणिक में, सारणी के बराबर, ठीक है। देखिए तीन माइनस चार पाँच एक एक माइनस दो दो तीन एक, क्या करेंगे, आर वन के अनुदिश प्रसरण, आर वन के अनुदिश, आर वन के अनुदिश प्रसरण करने पर, आर वन के अनुदिश प्रसरण करने पर देखिए प्रसरण करेंगे तो क्या होगा, तीन होगा, पहला पंक्ति पहला स्तंभ खत्म, पहला पंक्ति पहला स्तंभ खत्म, एक का एक में गुणा होगा एक होगा, माइनस पहले से होता है, तीन दूना छः यानी माइनस छः होगा, क्योंकि माइनस दिया है ना, तीन दूना छः और माइनस है तो माइनस लगा दिए। इसको थोड़ा सा बड़ा कर दीजिए, इससे आपको पता चलेगा, ठीक है। अब देखिए पहले से माइनस होता है और फिर माइनस चार दिया हुआ है, पहला पंक्ति दूसरा स्तंभ खत्म, पहला पंक्ति दूसरा स्तंभ खत्म, एक का एक में गुणा होगा एक, फिर माइनस होता है पहले से, दो दो ना चार यानी माइनस चार होगा ना, क्योंकि माइनस दिया है, दो दो ना चार और माइनस चार होगा। फिर देखिए प्लस पहले से होता है और यहाँ प्लस ही है तो यानी पाँच होगा केवल। तो अब देखिए पहला पंक्ति तीसरा स्तंभ खत्म, पहला पंक्ति तीसरा स्तंभ खत्म, तीन का एक में गुणा होगा तीन, और फिर माइनस दो का एक में गुणा होगा दो। अब देखिए क्या होगा, तीन वैसे ही होगा, एक माइनस माइनस प्लस छः हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस चार हो जाएगा, एक होगा और माइनस माइनस में गुणा होगा तो क्या होगा प्लस, फिर क्या हो जाएगा चार, पाँच हो जाएगा, तीन माइनस दो, ठीक है। अब देखिए तो क्या हो जाएगा, तीन वैसे ही रहेगा गुणे। अब देखिए छः एक सात, क्या होगा छः एक सात, फिर क्या होगा प्लस चार गुणे, देखिए चार एक चार एक पाँच, ठीक है, चार एक पाँच प्लस पाँच गुणे तीन माइनस दो है यानी तीन में से दो जाएगा एक, सात त्रिके इक्कीस प्लस पाँच चौको बीस प्लस पाँच इक्याने पाँच। अब देखिए सब प्लस में है, ठीक है, क्या है सब प्लस में है, सबको जोड़ लेते हैं, बीस बीस चालीस, चालीस एक इकतालीस, इकतालीस पाँच छियालीस, ठीक है, क्या हुआ इकतालीस पाँच छियालीस, ये क्या हो गया आपका आंसर हो गया। अब देखिए कौन सा बचा, बचा आपका पहला दूसरा बता दिए, तीसरा और चौथा सेम टू सेम ऐसे ही है, ठीक है। सारणिक का मान ज्ञात करना है आपको, तो तीसरा और चौथा आप अपने आप से लगाएंगे, प्रैक्टिस करेंगे, अगर नहीं आएगा तो कमेंट करिएगा, मैं ज़रूर बताऊंगी आपको, ठीक है। तो यानी तीसरा और चौथा, तीसरा और चौथा आपके लिए एच डब्ल्यू है, ठीक है। और नहीं आएगा तो आप कमेंट कीजिएगा, मैं दोबारा रिपीट करके मतलब कि बता दूंगी आपको, कोई सस्पिशन नहीं कर रहेगा, लेकिन फिर भी आप एक बार रिपीट कर लीजिएगा। सेम टू सेम ऐसे ही है, कोई डिस्टर्बिंग नहीं होगी। देखिए कौन सा आ गया, तीसरा चौथा खत्म हो गया आपके लिए हो गया। अब आ गया छठवां। छठवां में क्या कह रहा है देखिए, यदि ए बराबर आव्यूह में जो भी दिया है तीन बाई तीन के क्रम में दिया आव्यूह में हो तो सारणिक ए ज्ञात कीजिए, ठीक है। सारणिक ए ज्ञात करने के लिए कह रहा है ना हमें। तो छठवां सवाल देखिए क्या दिया है, यदि ए बराबर आव्यूह में एक एक दो दो एक तीन पाँच चार नौ, ठीक है, और दिया है हो तो सारणिक ए ज्ञात कीजिए। सारणिक ए ज्ञात करने के लिए कह रहा है, ठीक है। तो देखिए कुछ नहीं करना है आपको, जो आव्यूह में दिया है बस सारणिक ज्ञात करना है, तो हम वैसे ही सारणिक में लिख लेते हैं, ठीक है। बस कुछ नहीं करना है हमको, बस सारणिक में उसी मान को हमें दर्शा लेना है। देखिए जो भी दिया है सेम टू सेम वही दर्शाना है, बस यहाँ आव्यूह में है आप सारणिक में दर्शाइएगा। दो एक तीन पाँच चार नौ, ठीक है। देखिए बस ये आव्यूह में दिया है, इसको जो है ये है जो इसको हम आव्यूह कहते हैं, ठीक है। और जो सीधा लकीर बस खींचा है यानी खड़ी पाई, इसको हम सारणिक बोलते हैं। बस आप इतना क्लियर कर लीजिएगा, उसके बाद अच्छे से हो जाएगा, ठीक है। इतना आपका क्लियर हो चुका होगा किसको सारणिक कहते हैं और किसको आव्यूह कहते हैं, ठीक है। अब क्या करेंगे, कुछ नहीं करना, बस आर वन के अनुदिश प्रसरण, ठीक है, आर वन के अनुदिश प्रसरण करने पर, आर वन के अनुदिश प्रसरण करने पर, देखिए प्रसरण होगा तो क्या होगा, एक होगा, पहला पंक्ति पहला स्तंभ खत्म, नौ का एक में गुणा होगा, नौ एक नौ, माइनस चार का तीन में चार तिहाई बारह, माइनस पहले से होता है एक हो जाएगा ये, पहला पंक्ति दूसरा स्तंभ खत्म, पहला पंक्ति दूसरा स्तंभ खत्म, नौ दूना अठारह माइनस पाँच तिहाई पंद्रह, प्लस होता है दो हो जाएगा, दो है ना, दो हो जाएगा, पहला पंक्ति तीसरा स्तंभ खत्म, यानी पहला पंक्ति तीसरा स्तंभ खत्म, चार दूना आठ माइनस पाँच इकने पाँच। अब देखिए एक, ठीक है, एक हो जाएगा और गुणे हो जाएगा। अब देखिए यहाँ माइनस है यानी प्लस, यानी घटाना है, ठीक है। तो यानी बारह में से नौ हो जाएगा तो क्या होगा, या नौ में से बारह घटाइए तो क्या हो जाएगा, तीन होगा। अब देखिए नौ अधिक है या बारह, अधिक तो बारह है, बारह के आगे क्या है माइनस, तो माइनस का चिन्ह लगेगा, ठीक है, माइनस का चिन्ह लगेगा। अब देखिए माइनस एक होगा गुणे, अट्ठारह में से पंद्रह जाएगा तो तीन बचेगा, और चिन्ह किस चीज़ का लगेगा, अट्ठारह अधिक है, अठारह के आगे प्लस है यानी तीन हो जाएगा केवल, प्लस लगाए या ना लगाए, प्लस दो, ये प्लस दो है, ठीक है, यहाँ की बात की है हम प्लस, अठारह में से पंद्रह जाएगा यानी तीन बचेगा, फिर ये प्लस दो, फिर गुणे, आठ में से पाँच जाए तीन। अब देखिए तीन का एक में गुणा करेंगे तीन, और माइनस है तो माइनस तीन हो जाएगा, फिर माइनस तीन एक ने तीन, प्लस है तीन दूना यानी दो तीन छः या तीन दूना छः, माइनस तीन माइनस तीन माइनस छः प्लस छः। अब माइनस छः प्लस छः यानी घट जाएगा तो क्या हो जाएगा, जीरो। आंसर कितना हो जाएगा आपका, जीरो। जीरो आपका आंसर हो गया। छठवां सवाल भी हो गया। अब देखिए सातवां सवाल क्या कह रहा है, यक्स के मान ज्ञात कीजिए यदि, यक्स के मान आपको ज्ञात करने हैं, ठीक है, यक्स के मान ज्ञात करने हैं और कुछ नहीं, बस जो दिया है वैसे हो जाएगा, ठीक है। अभी हल करके हम आपको बताते हैं। सातवां सवाल देखिए क्या दिया हुआ है, सातवां का पहला बता देते हैं आपको, सातवां का पहला हम आपको बता दे रहे हैं। देखिए क्या दिया हुआ है, दो चार पाँच एक बराबर सारणिक में दो यक्स चार छः और यक्स। अब देखिए कुछ नहीं करना, बस सारणिक आपको हल करना है, ठीक है। बराबर में दिया है, जैसे का जैसे दिया है वैसे बस हमें हल करना है, ठीक है। तो देखिए क्या होगा, दो का एक में गुणा यानी एक का दो में गुणा या दो का एक में गुणा, दो एक ने दो, पहले से माइनस होता है सारणिक हल करेंगे तो, फिर पाँचों को बीस बराबर जैसे दिया वैसे उतार लेंगे, यानी बराबर दिया बराबर उतार लिए। दो एक्स का एक्स में गुणा करेंगे तो क्या हो जाएगा, दो एक्स स्क्वायर माइनस छः चौको चौबीस। अब देखिए बीस में से यानी दो जाएगा माइनस अठारह, क्यों माइनस लगेगा, क्योंकि बीस अधिक है और बीस के पहले माइनस लगा है तो माइनस हो जाएगा। दो एक्स स्क्वायर माइनस चौबीस वैसे ही लिख देते हैं, फिर यहाँ या लिख देते हैं, या दो एक्स स्क्वायर माइनस चौबीस बराबर माइनस अठारह, ठीक है। या का मतलब क्या होता है, या क्यों लिखे हैं, क्योंकि हम इसको बराबर के इधर उधर कर रहे हैं, मान में कोई अंतर नहीं आएगा, जो जैसे दिया है बस बराबर के इधर उधर करके और लिख देते हैं, ठीक है। देखिए मान में कोई अंतर है, दो एक्स स्क्वायर माइनस चौबीस वैसे ही लिखे और बराबर माइनस अठारह, बस ये है कि इसको इधर कर लिए और इसको इधर कर लिए हैं, ठीक है। तो दो एक्स स्क्वायर बराबर माइनस अठारह और माइनस चौबीस है, पक्षांतर करेंगे तो क्या हो जाएगा, प्लस चौबीस हो जाएगा। तो दो एक्स स्क्वायर बराबर, अब देखिए चौबीस में से अट्ठारह जाओगे क्या होगा, छः होगा, ठीक है, छः हो जाएगा। और चिन्ह किसका लगेगा, यानी चौबीस अधिक है तो प्लस रहेगा, इतना तो आपको पता ही है। अब एक्स स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा, छः बट्टे दो, दो तिहाई छः, यानी कि यानी कि क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर बराबर एक्स स्क्वायर बराबर तीन होगा और एक्स बराबर क्या हो जाएगा, करड़ी में तीन प्लस माइनस करड़ी में तीन हो जाएगा इसका मान, ठीक है। अब देखिए दूसरा सवाल क्या दिया हुआ है, दूसरा सवाल दिया है सारणिक में दो तीन चार पाँच बराबर सारणिक में यक्स तीन दो एक्स और पाँच, ठीक है। इसको आप प्रैक्टिस कर लीजिएगा। दूसरा सवाल यहाँ लिख दे रहे हैं, ये आपके लिए है, एच डब्ल्यू के लिए, आप इसको प्रैक्टिस कीजिएगा। सेम जैसे पहला हुआ है वैसे ही ये भी होगा, एक बार ज़रूर प्रैक्टिस कीजिएगा, तभी आपको लगेगा कि यहाँ समझ में आया कि नहीं आया। अगर नहीं आता है कमेंट कीजिएगा, मैं बता दूंगी आपको, ठीक है। ये आपके लिए है। तो चलिए देखिए सातवां सवाल भी हमारा ख़त्म हो चुका, और क्या बचा है, आठवां सवाल। आठवां सवाल देखिए क्या कह रहा है, यदि सारणिक में यक्स दो अट्ठारह यक्स फिर बराबर सारणिक में छः दो अठारह छः हो तो यक्स बराबर है, ठीक है। इसमें हमें क्या करना है, यक्स का मान हमें ज्ञात करना है, ठीक है। कुछ नहीं करना, बस एक्स का मान ज्ञात करना है। तो यक्स का मान चलिए हम ज्ञात कर लेते हैं। आठवां सवाल पहले उतार लेते हैं, यदि सारणिक में यक्स दो अट्ठारह और यक्स बराबर छः दो अट्ठारह छः हो तो x बराबर है, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले हम आपको सवाल यहाँ उतार देते हैं जो दिया हुआ है, यक्स दो अट्ठारह यक्स इक्वल सिक्स दो अट्ठारह और छः, यानी छः दो अठारह छः, ठीक है। तो देखिए सारणिक जैसे हल करते हैं वैसे ही हल करना है, कुछ नहीं, जैसे सातवां वो वैसे आठवां भी होगा। देखिए यक्स का एक्स में गुणा हो जाएगा, क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर हो जाएगा, फिर माइनस अट्ठारह का दो में गुणा करेंगे, अठारह का दो में गुणा करेंगे, अठारह दूना अठारह का दो में गुणा करेंगे, अठारह दूना छत्तीस बराबर छः का छः में गुणा होगा, छः जाके छत्तीस माइनस अठारह दूना छत्तीस। अब देखिए एक्स स्क्वायर माइनस छत्तीस वैसे ही रहेगा, छत्तीस में से छत्तीस जाएगा, क्या हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा। तो एक्स स्क्वायर इक्वल, अब माइनस छत्तीस है, माइनस छत्तीस को पक्षांतर करेंगे तो क्या हो जाएगा, प्लस छत्तीस यानी छत्तीस हो जाएगा। तो यक्स बराबर करड़ी में छत्तीस, और करड़ी में छत्तीस का मान आपको पता है प्लस माइनस छः होता है, करड़ी में छत्तीस यानी छत्तीस का वर्गमूल क्या होता है, प्लस माइनस छः, यानी यक्स बराबर प्लस माइनस छः आपका यही आंसर हुआ। ठीक है, तो देखिए चार दशमलव एक का भी हम पांचवा से आपको बता चुके हैं। देखिए यहाँ पांचवा से देखिए यहाँ से आपका आंसर आ गया, दूसरा का भी, और तीसरा चौथा हम आपको दिए हैं। छठवां सवाल ये है, और उसके बाद सातवां का भी एक्स इक्वल प्लस माइनस कड़ी में तीन आंसर हुआ, और दूसरा सवाल सातवां का आपको दिए हल करने के लिए, और आठवां का ये आंसर हुआ। ठीक है, अगर आपको नहीं आता है तो आप कमेंट कीजिएगा, मैं बता दूंगी एक बार। ठीक है, अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।